नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel exam store. Exam store channel में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं UP triple S C PET को लेकर। जैसा कि मैं बताना चाहूँगा कि सभी स्टूडेंटों के साथ मेरी सहानुभूति है। फ्रेंड, आप लोगों ने अथक प्रयास किया पीईटी के रजिस्ट्रेशन को डेट को आगे बढ़ाने के लिए। ट्विटर कैंपेन से लेकर आयोग में धरना प्रदर्शन भी दिया गया, लेकिन आयोग बिल्कुल इस बात को अनसुना कर दिया है। यहाँ पे लाखों स्टूडेंट जो है पीईटी को लेकर काफ़ी परेशान हुए। मैं आपको बताना भी चाहूँगा कि मैंने भी लाइव आके आपको सब कुछ दिखाया था कि किस तरीके से आयोग ने 10 मतलब बच्चों को सेलेक्ट किया था और लेके अंदर गए थे ताकि बता सके कि क्या क्या उनकी प्रॉब्लम है। तो बहुत सारे स्टूडेंट ने बताया कि पीटी रजिस्ट्रेशन की लगभग दो या तीन दिन से जो है वेबसाइट काम नहीं कर रही थी, पर उन्होंने इस पर ध्यान बिल्कुल भी नहीं दिया, उन्होंने बच्चों की बिल्कुल भी नहीं सुनी और उन्होंने डेट बढ़ाने से इनकार कर दिया। अब यहाँ पे ये जो आज की खबर है, मैं आपको बताना चाहूँगा कि जितने भी candidate UP triple S C PET का फॉर्म अप्लाई कर चुके हैं, वो लोग ग्रुप सी के चालीस हज़ार पदों के लिए इक्कीस लाख दावेदार हैं, यहाँ पे देख सकते हैं। और इसका एग्ज़ाम कब होने वाला है ये भी मैं बिल्कुल आपको इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। तो कब होगा पीईटी का एग्ज़ाम, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेट स्टार्ट इट। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं ये जो खबर आई हुई है, आप देख सकते हैं आज तीस जून वेडनेसडे 2021 को 10 ए एम पे आई हुई है। यूपी में ग्रुप सी के चालीस हज़ार पदों के लिए 21 लाख दावेदार, जाने कब होगी UP triple S C PT exam schedule. तो यहाँ पे सारे आपको शेड्यूल पता चलने वाले हैं। उत्तर प्रदेश में समूह ग के चालीस हज़ार पदों के लिए 21 लाख से अधिक दावेदार प्रारंभिक अर्हता परीक्षा देंगे। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग अगस्त में प्रारंभिक अर्हता परीक्षा कराने की तैयारियों में जुट गया है। अगर सब कुछ ठीक रहा तो जुलाई के अंतिम सप्ताह तक परीक्षा कार्यक्रम जारी कर दिया जाएगा, जिससे आवेदकों को तैयारी के लिए पर्याप्त समय मिल सके। यहाँ से देख सकते हैं, आपको यहाँ पे बता दिया गया है कि अंतिम सप्ताह जुलाई के जो है अंतिम सप्ताह तक परीक्षा का कार्यक्रम जारी कर दिया जाएगा। तो आप लोग एग्ज़ाम के लिए बिल्कुल प्रिपेयर रहिए। प्रारंभिक के बाद मुख्य परीक्षा, यहाँ पे आपको बताया जा रहा है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग पहली बार भर्ती से पहले प्रारंभिक अर्हता परीक्षा आयोजित करा रहा है। अर्हता परीक्षा में शामिल होने वाले मुख्य परीक्षा में बैठने के लिए पात्र होंगे, यानी जो लोग मुख्य परीक्षा में बैठेंगे वो लोग क्या करेंगे, पहले प्री क्वालिफाई करेंगे, वही लोग बैठ सकते हैं। आयोग ने अर्हता परीक्षा के लिए 25 मई से 21 जून तक ऑनलाइन आवेदन लिए हैं। अर्हता परीक्षा में शामिल होने के लिए अट्ठाईस लाख सात हज़ार एक सौ उन्नीस अभ्यर्थियों ने रजिस्ट्रेशन कराया, जिनमें से 21 लाख अभ्यर्थियों के फॉर्म आयोग को मिल चुके हैं। आयोग अब इसके आधार पर अर्हता परीक्षा की तैयारियों कराने में जुट गया है।
आयोग अर्हता परीक्षा अगस्त में कराने पर विचार कर रहा है। तो यहाँ आपको डेट दिख गई, अगस्त में जो है विचार कर रहा है। परीक्षा कार्यक्रम जुलाई के अंतिम सप्ताह में जारी करने की तैयारी है। प्रदेश भर में तीन हज़ार से अधिक परीक्षा केंद्र बनाए जाने की संभावना है और परीक्षा दो पालियों में कराई जाएंगी, जिसमें कोविड टेन प्रोटोकॉल का यानी कोविड नाइन्टीन होगा, ठीक है, कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल का कड़ाई से पालन कराया जा सके और एक परीक्षा केंद्र पर 300 से 400 परीक्षार्थी के लिए इंतजाम किया जाएगा। परीक्षा कराने से पहले यह भी देखा जाएगा कि अन्य कोई दूसरी परीक्षाएं न हो। अक्टूबर में यहाँ पे आपको मुख्य परीक्षा यानी मेंस के बारे में बता दिया जाए कि आयोग समूह ग के लिए मुख्य परीक्षा अक्टूबर में कराने का विचार कर रहा है। तो बिल्कुल भी समय नहीं मिलने वाला है। आप लोग सोच रहे होंगे कि समय मिलेगा मुख्य परीक्षा के लिए, तो यहाँ पे देख सकते हैं अक्टूबर में फिर आप लोग का ये मुख्य परीक्षा भी कराएगा, जिससे विधानसभा चुनाव के लिए अधिसूचना जारी होने से पहले रिजल्ट जारी करने की प्रक्रिया शुरू कर दी जाए। आयोग आयोग सबसे पहले जो है विभिन्न विभागों में करीब पचास हज़ार पदों की रिक्तियों का प्रस्ताव आया था, लेकिन दस हज़ार बारह हज़ार पदों के प्रस्ताव में कुछ खामियां रह गई थी, इसलिए इसमें संशोधन कराया जा रहा है। इसलिए आयोग पहले चरण में करीब चालीस हज़ार पदों के लिए मुख्य परीक्षा आयोजित कराने पर विचार कर रहा है। पदों की संख्या घट बढ़ सकती है। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड, ये रहा ओवरऑल न्यूज़ जो मैंने आपके साथ शेयर की। इसमें आपको मैंने बता दिया कि एग्जाम कब कंडक्ट कराया जा सकता है, साथ में मुख्य परीक्षा भी आपका अक्टूबर से स्टार्ट होने वाला है। तो ये रहा आज का ओवरऑल न्यूज़ जो मैंने आपके साथ शेयर की। वीडियो पसंद है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।